जयपुर ब्रह्मपुरी बस स्टैंड क्षेत्र के एक 300 साल पुराना नीम का पेड़ टूटकर गिरने के बाद पौधारोपण को लेकर दो गुटों में विवाद छिड़ गया। इस विवाद ने अब नगर निगम का दरवाजा खटखटाया है। गया गुरु की गली में स्थित इस नीम के पेड़, जो कि सैकड़ों वर्षों से इलाके का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था, हाल ही में टूट कर गिर गया। इसके बाद स्थानीय निवासी नए पेड़ लगाने के लिए जुट गए। उनका उद्देश्य था कि पुराने पेड़ की जगह नए पेड़ लगाकर क्षेत्र में हरियाली को बनाए रखा जाए। इस प्रयास के दौरान दो गुटों में मतभेद उत्पन्न हो गया। एक और स्थानीय निवासी थे जो पेड़ लगाना चाहते थे, जबकि दूसरी ओर अश्विनी शर्मा, जो कि सेल्स टैक्स असिस्टेंट कमिश्नर है, का परिवार था। शर्मा का परिवार इस पौधारोपण के पक्ष में नहीं था और उन्होंने पहले किए गए पौधारोपण को भी तोड़कर फेंक दिया था। मामला तब तुल पकड़ा जब दोनों पक्षों ने एक दूसरे के खिलाफ नगर निगम में शिकायत दर्ज करवाई। स्थानीय निवासियों ने जहां पेड़ की सुरक्षा की मांग की, वहीं अधिकारी के परिवार ने पौधारोपण के खिलाफ अपनी नाराजगी जताई। स्थानीय निवासियों का कहना है कि पेड़ लगाना पर्यावरण के लिए अत्यंत आवश्यक है। वे चाहते हैं कि पुराने नीम के पेड़ की जगह नए पेड़ लगाए जाएं ताकि क्षेत्र की हरियाली बनी रहे। उनका यह भी कहना है कि अधिकारी के परिवार ने पहले किए गए पौधारोपण को तोड़कर फेंक दिया था, जिससे उनकी भावनाएं आहत हुई है। अश्विनी शर्मा के परिवार ने पौधारोपण के विरोध में अपनी स्थिति स्पष्ट की है। उनके अनुसार पेड़ लगाने के लिए उचित स्थान का चयन नहीं किया गया था और इस कारण से उन्होंने पौधारोपण को तोड़ दिया। उनका कहना है कि यदि पेड़ लगाना ही है तो इसके लिए उचित स्थान और विधि का पालन किया जाना चाहिए। विवाद के बढ़ने पर नगर निगम ने हस्तक्षेप किया है। नगर निगम के अधिकारियों ने दोनों पक्षों की बात सुनी और विवाद को सुलझाने का प्रयास किया। उन्होंने कहा कि पौधारोपण की प्रक्रिया को सुव्यवस्थित और सुरक्षित बनाने के लिए आवश्यक कदम उठाए जाएंगे। नगर निगम के अधिकारी अब सुनिश्चित कर रहे हैं कि भविष्य में इस तरह की घटनाएं न हो और पेड़ लगाने का कार्य शांतिपूर्ण और सुरक्षित तरीके से संपन्न हो। स्थानीय निवासियों को भी आश्वासन दिया गया है कि नए पेड़ों की सुरक्षा के लिए पर्याप्त इंतजाम किए जाएंगे।